ऐसी कौन सी चीज होती है जो बिन बोले आपके बारे में सब कुछ बता देती है? मैं बताती हूं, वो होती है शख्सियत। शख्सियत एक ऐसी चीज होती है जो आपके बारे में सब कुछ चीख चीख कर बता देती है कि आप कैसे इंसान हैं। राजस्थान की राजनीति में कई ऐसे नेता आए जो दमदार शख्सियत रखते हैं, उन्हीं में से एक हैं हेमाराम चौधरी। पूरी की पूरी जाट बिरादरी इनका बेहद सम्मान करती है। तो दूसरी तरफ है गोविंद सिंह डोटासरा जैसे नेता जो आए दिन अपने ही बोले हुए बयानों, शब्दों के कारण घिरे रहते हैं। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्यों हेमाराम चौधरी जैसे नेता को जाटों की कौम का फेस नहीं बनाया गया, जो इतनी बार राजनीति में, इतनी बार, एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार आने के बावजूद, अपने आप को प्रूव करने के बावजूद उन्हें वो तवज्जो नहीं दी गई जो डोटासरा को दी गई। क्यों ऐसा किया गया? आज अगर हेमाराम चौधरी जाटों के फेस होते, जाटों के नेता होते, जाटों का प्रतिनिधित्व करते गहलोत सरकार में, तो आज स्थितियां क्या कुछ और हो सकती थी? करेंगे इन सभी मुद्दों पर चर्चा और इस वीडियो को इसलिए लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad. तो यहां पर आप देख पा रहे हैं दो शख्सियत हैं जाट कौम से हमारे सामने। एक है हेमाराम चौधरी जी, तो दूसरे हैं गोविंद सिंह डोटासरा। एक है एक ऐसी शख्सियत जिन्हें पूरी की पूरी कौम इतना ज़्यादा प्यार करती है, सम्मान करती है। एक है किसानों के नेता और एक है विवाद किंग। जी हाँ, इन्हें विवाद किंग के नाम से ही जाना जाता है। जाट जाति के सबसे विवादित चेहरों में से राजनीति में अगर कोई है तो वो है गोविंद सिंह डोटासरा। और जाटों के सबसे पुराने, ईमानदार, विश्वसनीय चेहरा कोई है तो वो है हेमाराम चौधरी। डोटासरा लक्ष्मणगढ़ से तीन बार विधायक रह चुके हैं और अगर हेमाराम चौधरी जी की बात करें तो एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि पूरे सात बार गुड़ा मनाली से विधायक रहे हैं। और इनकी शख्सियत तो आप देखिए, इन्होंने जब चुनाव लड़ने से मना कर दिया था तो खुद राहुल गांधी को फोन करके इन्हें मनौती करनी पड़ी थी, मनाना पड़ा था चुनाव लड़ने के लिए। और एक बार तो दो हज़ार बीस में इन्होंने बीच में ही इस्तीफा देकर राजस्थान की राजनीति में भूचाल ला दिया था। तो ये है वो शख्सियत जो अगर जरा सा भी अपना कदम पीछे खींच ले तो राजनीति में भूचाल आ जाता है। ऐसे हैं हेमाराम चौधरी। कांग्रेस पार्टी के सबसे विवादित नेता के रूप में govindsinghdotasara जाने जाते हैं। इन्होंने अपने कार्यकाल में भ्रष्टाचार हो या फिर युवाओं से इन्होंने कॉन्वर्सेशन करना हो, किसी भी हद में आप देख लीजिए, आप इन्हें हमेशा विवादित ही पाएंगे। कभी शिक्षकों को लेके ये विवादित बयान दे देते हैं, कभी महिलाओं को लेके विवादित बयान दे देते हैं। तो युवाओं में तो इनकी इमेज खासी खराब है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम hemaramchaoudhery जी को देखें तो वो सबसे ईमानदार और विश्वसनीय नेता हैं, किसान नेता के रूप में इन्हें जाना जाता है। यही नहीं, इनकी पूरी की पूरी फैमिली को किसान हित में माना जाता है, लोगों के हित में ये काम करते हैं, जनहित में काम करते हैं और युवाओं के आदर्श हैं। इनके बेटे की असामयिक मौत के बाद अभी हाल ही में इन्होंने एक बहुत बड़ा वीरेंद्र चौधरी के नाम पर मेमोरियल ट्रस्ट भी उसके अंदर हॉस्टल भी बनाया है उसके तहत, और ये युवाओं को, गरीबों को समर्पित कर दिया है। इस तरह की शख्सियत है hemaramchaoudhery, जो अपनी कौम के लिए ही नहीं बल्कि सबके लिए सोचते हैं, सबके हितों के बारे में सोचते हैं। तभी इन्हें जनता बार बार चुनकर सरकार में सत्ता के लिए भेजती है काम करने के लिए। और अगर हम डोटासरा की बात करें तो ये ashok gehlot की चाटुकारिता करते हैं, ये सभी को पता है। आज ये जहां बैठे हैं, क्यों बैठे हैं, क्यों किस लिए बैठे हैं, ये सभी को पता है। किसकी चापलूसी करने के लिए बैठे हैं ये भी सभी को पता है। ashok gehlot गुट के माने जाते हैं। और वहीं अगर hemaramchaoudhery की बात करें तो sachin pilot के कट्टर समर्थक हैं। क्यों? क्योंकि hemaramchaoudhery वो नेता है जो आज से ही नहीं बल्कि 45 सालों का अनुभव रखते हैं राजनी-, rajasthan की राजनीति में, और इनके पास इतना अनुभव है तो इनको समझ में आ गया कि sachin pilot के साथ जो राजनीतिक षड्यंत्र रचा जा रहा है, खेल रचा जा रहा है, वो कितना निचले स्तर का है। इसलिए इन्होंने 2020 में अपने पांव भी खींच लिए थे एक बार सत्ता से पीछे, और इनका पांव खींचने का मतलब है पूरे के पूरे जाट समाज से आप पंगा लेने वाले हैं। तो ये हैं hemaramchaoudhery जो sachin pilot के कट्टर समर्थक हैं। जहां भी उन्हें मदद चाहिए होती है वो उन्हें ज़रूर देते हैं। हाल ही में अभी आपने देखा होगा कुछ महीनों पहले इन्होंने जब अपने बेटे के नाम पर जो हॉस्टल खोला उसके उद्घाटन के लिए किसे बुलाया? ashok gehlot जी को नहीं बल्कि उन्हीं के इलाके में रहकर उस ashok gehlot जी को ना बुलाकर इन्होंने sachin pilot को इनॉग्रेशन के लिए बुलाया था। तो इस कदर का प्यार रखते हैं पायलट के लिए, इस कदर का सम्मान रखते हैं दोनों नेता एक दूसरे के लिए। वहीं दूसरी तरफ चाटुकारिता का आप उदाहरण दे सकते हैं। इतने सारे विवादित बयान, भाषण, भ्रष्टाचार करने के बावजूद आज सरकार में बैठे हैं और इन्हें इनकी कौम ही, इन्हें इनके गांव के लोग ही बहुत कम पसंद करते हैं, ऐसा सुनाई भी देता है।
इनके बयान और भ्रष्टाचार कांग्रेस पर भारी पड़ते हैं, जबकि हेमाराम चौधरी की शख्सियत कांग्रेस पर भारी पड़ती है। एक तरफ कांग्रेस रहेगी तो एक तरफ हेमाराम चौधरी, देख लीजिए इस टाइप के नेता हैं हेमाराम चौधरी। स्वभाव से बेहद नरम दिल नेता हैं। वहीं आप डोटासरा के स्वभाव को देखेंगे तो ये बेहद कठोर हैं, सख्त हैं। युवाओं से आपने देखा होगा आए दिन इनके वीडियोस वायरल होते रहते हैं, तो कभी भी इन्होंने आ, कभी भी सम्मानजनक ना तो भाषा का प्रयोग किया, ना ही उनसे आ, व्यवहार में पेश आए कई बार। इसीलिए युवाओं में इन्हें खासा नापसंद किया जाता है और कम अनुभव होने के बाद इनको इतनी तवज्जो मिल रही है, क्यों मिल रही है ये नहीं पता है। लेकिन अगर आज जाट समाज का वो प्रतिनिधित्व करते हेमाराम चौधरी जैसे नेता, ऐसे नेता जो नरम दिल हैं, ऐसे नेता जो अनुभव में सबसे बुजुर्ग हैं, अनुभव में सबसे ऊंचे स्तर पर बैठे हैं, स्वभाव में बेहद नरम दिल, 45 सालों का राजनीतिक अनुभव होने के बावजूद इन्हें नजरअंदाज कर दिया जाता है। ये एक ऐसी शख्सियत है जो सिर्फ पूरे की पूरी कांग्रेस के अगर भ्रष्टाचार को भी आप मिला लेंगे तो वो एक तरफ होगा और हेमाराम चौधरी जैसा नेता एक तरफ होगा। तो इस तरह की शख्सियत को जाट समाज का प्रतिनिधित्व करना चाहिए था और क्यों नहीं मिला इन्हें ये तवज्जो, वो तो कांग्रेस के आला कमान ही जाने। लेकिन आज अगर ऐसे नेताओं को तवज्जो दी जाती जो आपके लिए एक नहीं, दो बार नहीं, सात बार जीतकर विधायक बने, सब जनता के दिलों में बसते हैं, अपने काम को लेकर जनता को इतन, जनता इन्हें सिरमौर बिठाती है, अपने दिलों में इनके राज करते हैं, ऐसे नेता को तवज्जो देते तो आज कांग्रेस का नज़ारा कुछ और हो सकता था। आपकी क्या राय है, आपका क्या सोचना है, कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखना ना भूलेगा rajasthan samvad। नमस्कार।
फेसबुक एड्स पर बहुत सारे पैसे खर्च कर दिए ना, लेकिन एक भी लीड काम की नहीं मिली। रीच तो बहुत सारे लोगों ने किया सोशल मीडिया पर, लेकिन एड पर कोई कन्वर्जन नहीं हो रहा। जानते हो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि लाखों करोड़ों प्रमोशंस में तुम्हारा एड कहीं गुम हो गया। और बिल्कुल ऐसा ही होता है पिक्चर और ग्राफिक्स वाले एड्स के साथ, जो हमेशा की तरह कर दिए जाते हैं बुरी तरह से इग्नोर, जिन पर से गुजरते तो सब हैं लेकिन रुकता कोई भी नहीं है, और गलती से रुक भी जाए तो कन्वर्ट नहीं होता। तो अपने एड्स प्रोफेशनल वीडियोस के जरिए चलाओ, जिससे लीड्स नहीं सीधा कन्वर्जन आएगा और सोशल मीडिया एड्स का रिजल्ट गारंटी के साथ आपके चेहरे की मुस्कान बढ़ाएगा।